हेलो बच्चों, एक बार फिर से आपका स्वागत है। तो आज हम लोग एक बहुत जल्दी से एक मॉडल पेपर डिस्कस कर लेते हैं। एक्चुअली ये कुछ इस तरह से है कि अगर मैं सोचूं कि मुझे ये पेपर बनाना होता तो किस तरह का पेपर हम बनाते हैं, तो ये पर्सपेक्टिव है। तो ऐसा कुछ नहीं है कि मैंने कोई पेपर बनाया है AKTU का या ऐसा कुछ इसमें इन्वॉल्वमेंट है, ऐसा कुछ नहीं है। It is just my own guess कि अगर मुझे बनाना पड़े या मुझे चॉइस मिले तो इस तरह का कुछ पेपर हम आपके सामने रखेंगे। तो ये एक तरह का मॉडल पेपर है। आपको ये भी नहीं करना कि सिर्फ यही पढ़ के जाना है, इन्हीं क्वेश्चंस को पढ़ के जाना है। आप तैयारी कर रहे हो, 20 तारीख को आपको एग्ज़ाम देना है, तो आपने तैयारी के किसी स्टेज तक आप पहुंच गए होगे। हाँ, इतना आप कर सकते हो कि आप इन क्वेश्चंस को एक बार अपनी कॉपी पर बिना देखे लिखो और देखो कि तुम आप लोग कितना हद तक उसको लिख पा रहे हो, कितने अच्छे से अपने आप को प्रेजेंट कर पा रहे हो। तो जैसे कंपलसरी की बात करें तो जैसे हमने क्वेश्चन लिखा है कि what do you understand by the by the term wave function psi of a moving object. कोई ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है तो उसके लिए हम वेव फंक्शन साई कैसे डिफाइन करते हैं, तो इस पर हम लोगों ने डिस्कस किया है। वेव फंक्शन जो होता है उसका, उसके मॉड का स्क्वायर जो होता है वो प्रोबेबिलिटी के साथ जुड़ा होता है, तो आपको वहाँ पर वो एक पैराग्राफ लिखना है। कंपलसरी क्वेश्चन है। अगर हम अब अगेन ये जस्ट एक गेस है, तो अगर हम इसमें कहें कि 2 नंबर का क्वेश्चन है आपको, तो आपको इसके लिए आपको मान लीजिए जो आपकी कॉपी होगी उस कॉपी में अगर हम वर्ड्स के टर्म में कहें तो you need to write at least half page of that copy. Word के केस में कहें तो आई थिंक 500 वर्ड तक आपको उसमें लिखना पड़ेगा, लिखना चाहिए, कोशिश करनी चाहिए। ऐसा नहीं कि ये 2 नंबर क्वेश्चन आपने 2 लाइनें लिख दी, नो, आपको इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन करना है। अगर आप लाइनें नहीं लिख पा रहे हो तो थोड़े से बीच में जगह छोड़ करके आप यहाँ पर वो फार्मूले एक्सप्रेशन वगैरह लिख दो, और तो इसको आपको इस तरह से फ्रेम करना है। अगेन यहाँ पर भी हमें कोई धोखे वाला काम नहीं करना है, जितना जो आता है जिस तरह से आता है उसके इर्द गिर्द की चीज़ें जो हैं उनको जितना सटीक आप लिख सके उतना सटीक लिखिए, कुछ भी मत लिखिए क्योंकि ये सब चीज़ें नज़र में आ जाती हैं। सो ये हो गया। उसके बाद जैसे एक और है कि discuss the failure of classical physics and how does quantum mechanics overcome this issue. ये नोट्स जो आपके पास मिले हैं, मैंने जो आपसे शेयर किए हैं, उसमें चीज़ें बहुत ही साफ-साफ लिखी गई हैं कि क्लासिकल मैकेनिक्स के फेलियर क्या थे। तो फेलियर में आप डी ब्रॉगली वेवलेंथ, ये डी ब्रॉगली वेवलेंथ तो नहीं, पहले तो ब्लैक बॉडी रेडिएशन है, स्पेसिफिक हीट की बात हो गई, एटॉमिक मॉडल हो गए, इन सबको आप एज अ फेलियर के रूप में लिख सकते हैं, क्योंकि क्लासिकल मैकेनिक्स इनको नहीं समझा पा रहा था। फिर क्वांटम मैकेनिक्स में क्या हुआ, एनर्जी के क्वांटाइजेशन कॉन्सेप्ट आया और उस एनर्जी के क्वांटाइजेशन से फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट भी एक्सप्लेन कर गया, स्पेसिफिक हीट भी एक्सप्लेन कर गया, और उसी क्वांटाइजेशन को यूज करके फिर यही नहीं लेकिन ऐसे ही क्वांटाइजेशन के रूल को यूज करके डिब्रॉगली वेवलेंथ आगे फिर बोहर का एटम मॉडल आया। तो क्वांटम मैकेनिक्स में जो एनर्जी क्वांटाइजेशन का प्रॉपर्टी था उसने नया ब्रेक थ्रू लाया था, तो ये आपको वहाँ पर लिखना होगा। फिर क्वेश्चन नंबर थ्री है आपके पास कि for the interference between light waves write the condition for bright and dark fringes in terms of phase difference and path difference. यानी कि आपको जो पाथ डिफरेंस बराबर एन लैम्डा और पाथ डिफरेंस बराबर two n plus one lambda by two इस तरह की चीज़ें लिखवाई गई थी, वो लिखना है। और इसके लिए टू एन पाई और two n plus one pi जो फेज डिफरेंस के टर्म में लिखना है। तो आपको ये दो चीज़ें लिखी हैं, ये आपने पढ़ी हैं, यहाँ आपको ये लिख देना है। अब आप कहोगे सर इसमें कितना बन पाएगा, तो आपको ये जो चार कंडीशन लिखनी है तो इन्हीं को थोड़ा सा लाइन बाय लाइन लिख देना थोड़ा सा, ताकि इस तरह से कि आपका वो एक्सप्रेशन देखने में थोड़ा सा आंसर आपका फैला हुआ दिखे, साफ साफ दिखे, मुख्य रूप से हमें साफ साफ दिखाना है एग्जामिनर को। On what factor does the resolving power of grating depends. तो जब आप resolving power of grating depend करोगे तो उसमें एन और कैपिटल एन का लिखना पड़ेगा। तो सबसे पहले आप कैसे करोगे, आपको पहले रिजॉल्विंग पावर की डेफिनेशन लिख देनी है। जैसे अब समझो, मान लो आपका जो क्वेश्चन है जो पूछा गया है उसके आंसर में बहुत ज़्यादा लिखने को नहीं है, तो आप क्या करो, थोड़ा सा इन रिजॉल्विंग पावर को जो क्वेश्चन में एक कीवर्ड है इसको डिफाइन करो। जैसे ऊपर है इंटरफेरेंस है, इंटरफेरेंस है मूल रूप से तो आंसर आपका एन लैम्डा और two n plus one lambda by two, two n pi, two n plus one pi वही लिखना है। लेकिन आपको थोड़ा सा अगर उसको एलेबोरेट करना है तो सबसे पहले आप थोड़ा सा इंटरफेरेंस क्या होता है इसके बारे में तीन लाइनें लिख दीजिए, ठीक है। ब्राइट फ्रिंज, ब्राइट फ्रिंज के बनने को कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस कहते हैं, डार्क फ्रिंज बनने को डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस कहते हैं, ये थोड़ा लिख दीजिए और उसके साथ अपना एक्सप्रेशन लिख दीजिए। तो इस तरह से आपका आंसर अच्छा बन जाएगा। एक चीज़ याद रखो बच्चों, जो यूनिवर्सिटी का एग्ज़ाम होता है वो आपकी विद्वता का एग्ज़ाम होता है। यूनिवर्सिटी का एग्ज़ाम में आपका कोई शब्द सीमा तो नहीं दी गई है। आप आईएएस की तैयारी कर रहे हो या पीसीएस, मतलब आप अगर इस तरह की परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हो तो उन परीक्षाओं में आपको जो कॉपी दी जाती है उसमें शब्द सीमाओं के पालन के बारे में कहा जाता है, वर्ड लिमिट को फॉलो करिए। आपको 500 वर्ड, 250 वर्ड, 100 वर्ड इसकी लिमिट वहाँ पर डिफाइन होती है। तो इस, उस, उस केस में आपको ऐसा रहता है कि हमें रिस्ट्रिक्शन है, हमें उसी शब्द सीमा के अंदर लिखना है। लेकिन यूनिवर्सिटी में ऐसी कोई भी वर्ड लिमिट नहीं होती। वर्ड लिमिट ना होने का मतलब है आप बिना विषय से भटके विषय के बारे में जितना जानते हैं उतना आप लिख दीजिए। अब आप कहोगे सर क्या मैं यहाँ पूरा डेरिवेशन कर दूँ तीन पन्ने का? अगर वो करने चलोगे तो फिर आप अपना समय वहाँ ख़त्म कर दोगे जो लंबे क्वेश्चन में आपको सॉल्व करने के लिए चाहिए होगा।
इसीलिए शॉर्ट दो नंबर कंपलसरी क्वेश्चन है, उसमें आप एक पेज, हद से हद एक पेज या आधे पेज तक का आंसर लिखें और उसमें ही जो चीज़ें हैं, जो क्वेश्चन कीवर्ड है, उनको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दें। अगर सिर्फ फार्मूला ही उसमें लिखने की नौबत आ रही है, जैसे यहाँ है what what factor does the resolving power depend. अब हम कहते हैं भाई लैम्डा बाई डी लैम्डा बराबर एन एन, इतना ही लिख दें पूरे आंसर में। और यहाँ कहते हैं this is the number of ruling on the plate, this is the order of ये, और ये तो रिजॉल्विंग पावर है। इस हिसाब से तो इतना ही बड़ा आंसर बना, लेकिन इतना बड़ा आंसर थोड़ी आप लिखोगे, आप थोड़ा रिजॉल्विंग पावर के बारे में लिखोगे, थोड़ा उसकी एनालिसिस करोगे। यहाँ को लिखने का मामला कम था तो आप थोड़ी सी जगह बनाओगे। ऊपर देखो जैसे क्वेश्चन नंबर टू था फेलियर ऑफ क्लासिकल फिजिक्स, अब यहाँ पर आपके पास लिखने भर का कुछ है, मामला है आपके पास, तो वहाँ को आपको लिखना है वो, ठीक है ना, इस तरह से। तो समय का भी ध्यान रखना है और बिल्कुल उसको एब्सर्ड से भी नहीं दिखाना है और चीज़ों को थोड़ा सा उस तरह रखना है, क्योंकि हम यूनिवर्सिटी के एग्ज़ाम दे रहे हैं। जैसे यहाँ पर है elaborate the terms stimulated emission of radiation and optical pumping, ये चीज़ें आप देख लीजिएगा, दो पार्ट में पूछा गया है सवाल, स्टिमुलेटेड एमिशन, तो आपको अपने आंसर के दो पैराग्राफ में दो चीज़ें लिख देनी है। और हमेशा अगर कहीं ग्राफ बनने की गुंजाइश हो तो ज़रूर बनाना, कहीं फॉर्मूला लिखने की गुंजाइश हो, कोई मैथ का इन्वॉल्वमेंट हो, ज़रूर छोटा सा कर देना। तो स्टिमुलेटेड एमिशन में आप दिखा दीजिए ग्राफ कि इस तरह से एटम है और वो जब स्टिमुलेट होते हैं तो एक साथ जंप होते हैं, जिसकी वजह से कोहरेंट लाइट निकलती है। तो ये थोड़ा सा आप बना सकते हैं, अच्छा रहेगा। Discuss the physical significance of numerical aperture. Numerical aperture का फिजिकल सिग्निफिकेंस लिखो। तो हमें मालूम है यहाँ लाइट गैदरिंग प्रॉपर्टी होती है। अब यहाँ पर आप एक तो इसके बारे में लिखो कि न्यूमेरिकल अपर्चर क्या होता है, उसका फॉर्मूला आपके पास मालूम होना चाहिए, under root mu one square minus mu two square, जहाँ mu one is the refractive index of core, mu two is the refractive index of cladding. अब कोर क्लैडिंग क्या होती है, तो एक छोटा सा डायग्राम बगल में दिखा दो कि कोर होता है और इसके चारों तरफ इसको लपेटे हुए क्लैडिंग होती है, ये इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू वन है, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू टू है, और यहाँ से इसकी एक्सेस दिखा दो और इस तरह से आप यहाँ पर कुछ बना दो और इस तरह का, क्योंकि न्यूमेरिकल अपर्चर तो एक्सेप्टेंस एंगल एक्सेप्टेंस कोन से जुड़ा होता है, तो ये बना दो। ये एक्स्ट्रा आपको बेनिफिट करेगा, ये जो चीज़ें आप एक्स्ट्रा बना रहे हो ये आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट देगा, ठीक है, क्योंकि उसी से जुड़ा आंसर से भटके नहीं हो ना आप। फिर है write the Maxwell's equations for the conducting medium. अब वहाँ पर आप क्या लिखना है, मैक्सवेल्स इक्वेशन लिखना है। पहले आप थोड़ा कंडक्टिंग मीडियम के बारे में बता देंगे, उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, उसका परमेबिलिटी क्या है, उसकी ससेप्टिबिलिटी क्या है, उसमें रो की वैल्यू कितनी होती है, उसमें जे एग्जिस्ट करता है, और देन आपको चार इक्वेशन लिख दीजिए, फर्स्ट सेकंड थर्ड, इस तरह से।
Explain the displacement current, चूँकि डिस्प्लेसमेंट करंट के बारे में हमने काफ़ी कुछ लिखा है तो यहाँ आपको फॉर्मूला भी लिखना है। अब आप देखिए आपकी राइटिंग स्पीड कैसी है और कितना आप लिख सकते हैं। तो आप यहाँ पर मेरे ख्याल से आपके पास एक पेज लिखने भर का है, बशर्ते आपने समय का सही से उपयोग किया है, तो आप यहाँ समय दे सकते हो। What do you mean by critical magnetic field in superconductors, तो super conductor critical magnetic field की परिभाषा लिख दीजिएगा और क्रिटिकल मैग्नेटिक फील्ड के साथ एक ग्राफ बना है वो ग्राफ बना दीजिएगा, ठीक है। ऐसे ही आप देखें, elaborate, elaborate the significance of top down and bottom up approaches in, in nano science, हम यहाँ पर एक वर्ड और भी जोड़ सकते हैं, ठीक है। Top down approach, bottom approach क्या होती है। बेहतर होगा कि आप जब ये अप्रोच लिख रहे हो तो आप इनके कोई एग्जाम्पल भी दे दो। अब आप देखेंगे नोट्स उसमें लिखे हैं, थोड़ा सा और कन्विंस अगर आप अच्छे से और अपने आप को कन्विंस करना चाहें तो आप भी अब समय है, आप कहीं ढूंढ करके अपने पास इसको रख सकते हैं। अब तो वो तो कंपलसरी। अब आते हैं हम आ, अगला सेक्शन जहां हम लॉन्ग क्वेश्चन हमारे सामने होंगे। जैसे यहाँ पर लिखा है question, explain the concept of wave particle dualism या वेव पार्टिकल डुअलिटी या डिब्रॉगलीज हाइपोथेसिस, कई तरह से इसको पूछ सकते हैं, तो आप उसके बारे में लिख दीजिएगा डिब्रॉगली हाइपोथेसिस के बारे में। उसके बाद फिर आप वहीं पर लेमडा एच अपॉन पी लिख दोगे, ये सब लिखा है नोट्स में आराम से, बोर्ड में मैंने पढ़ाया भी है। उसके बाद derive the expression of de Broglie wavelength, तो डिराइव क्या, यही एक्सप्रेशन ही निकल के आता है। फिर वहाँ उसके कई फॉर्म होते हैं, है ना। हम लोगों ने फॉर्मूले के उसमें भी देखा है कि उसको, अ, क-, आप लिख सकते हो टेम्परेचर के फॉर्म में, वोल्टेज के फॉर्म में, एम इंटू वी के फॉर्म में, मोमेंटम के फॉर्म में, काइनेटिक एनर्जी के फॉर्म में, तो वो होना चाहिए। यहाँ आपसे पूछा गया है काइनेटिक एनर्जी और टेम्परेचर के फॉर्म में लिखिए, तो आप वहाँ पर लिख देंगे। क्योंकि बड़ा क्वेश्चन है तो आपको यहाँ पर बाकायदा, अ, इसके बारे में लिखना है, वेव पार्टिकल डुअलिज्म क्या होता है, कैसे सिमेट्री होती है, एनर्जी बढ़ती है, वो सब, सब कुछ लिखा है जो आपके पास नोट्स में, उसको आपको वहाँ पर रिप्रोड्यूस करना है। क्वेश्चन नंबर बी में है कि calculate the ratio of the de Broglie wavelength of hydrogen atom and helium atom at room temperature when they moves with thermal velocity. तो अब यहाँ पर जैसे कि हमने पढ़ा lambda is equal to H upon M V होता है, तो आपने कहा कि भाई उनकी जो, अ, वेलोसिटी है, उनकी जो वेलोसिटी है, अ, क्या लिखा है, calculate the ratio of de Broglie wavelength this, uh, when they move with the thermal velocity, मतलब उनकी वेलोसिटी सेम है दोनों की। तो लैम्डा हाइड्रोजन निकालना है और लैम्डा हीलियम निकालना है, तो एच भी सेम होगा। मास ऑफ, अ, हाइड्रोजन ये दिया गया है और मास ऑफ जो हीलियम है वो 4 टाइम मास ऑफ प्रोटॉन ये दिया गया है। तो आपको बस एक बार लैम्डा एच निकाल देना है, फिर लैम्डा ई निकालना है, एच ई हाइड्रोजन और हीलियम के लैम्डा का आपको रेशियो ले लेना है। तो H upon mass of hydrogen V divided by mass of helium into V by H, ये सब कट जाएगा और सिर्फ मास ऑफ, helium upon mass of hydrogen, वही काट कूट के आपको आंसर लिख देना है। थोड़ा सा कैलकुलेटिव होगा पर ऐसे ही आपको लिखना है। एक क्वेश्चन नंबर टू में देखें कि इससे कॉम्पटन इफेक्ट क्या है। कॉम्पटन इफेक्ट को हम क्यों इनकोहेरेंट स्कैटरिंग कहते हैं, इसके बारे में व्याख्या अच्छी तरह से की गई है, उसको आपको लिखना होगा। डिराइव कीजिए expression for the Compton shift, ये एक बड़ा क्वेश्चन है, तो आपको एक स्पीड होनी चाहिए कि delta lambda is equal to lambda C one minus cos theta, आप कितनी एक्यूरेसी में कितनी जल्दी से आप इसे रिप्रोड्यूस कर सकते हैं। और फिर कंडीशन बताइए कि ऑब्जर्विंग मैक्सिमम कॉम्पटन इफेक्ट, तो जब कॉस की वैल्यू माइनस वन होगी तब उस समय डेल्टा लेमडा होगा टू टाइम लेमडा सी, और यही इसकी मैक्सिमम वैल्यू होती है, ये आपको वहाँ पर लिख देना है। फिर है कि calculate the energy difference between the ground state and the first excited state for an electron in one dimensional box. ये क्वेश्चन हमने न्यूमेरिकल्स, आप देखिएगा कि वीडियो होगा न्यूमेरिकल्स यूनिट नंबर वन पे, वहाँ से आपको ये क्वेश्चन मिल जाएगा। अच्छा क्वेश्चन है, एक बार इसको फिर से देख लीजिएगा। फिर आगे हम न्यूटन रिंग पर, तो in Newton ring experiment draw the basic setup, ठीक है, बेसिक सेटअप बना लीजिएगा वो इस तरह से कि यहाँ से लाइट पे आ रही है, लाइट यहाँ से आ रही है, यहाँ प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस है, वो सब है। Analytically show that the diameter of the dark ring is proportional to the square root of the natural number. तो डार्क के लिए कुछ इस तरह का आता है और ब्राइट के लिए जो होता है वो कुछ टू एन माइनस वन इस तरह का आता है, ऑड नंबर इवन नंबर। ये आपको एक बार डेरिवेशन देख लेना, वहाँ से आपको मिल जाएगा। अब if the diameter of nth dark ring is in arrangement is giving Newton ring changes from this and this as the liquid medium liquid liquid between lens and plate, calculate the refractive index of liquid. यहाँ पर ये कह रहे हैं कि जैसे जब हमारे पास हमने नॉर्मल प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस पे ऐसे रखा ग्लास प्लेट के ऊपर और निकाला, तो जो डीएन था, जब सिर्फ हवा थी यहाँ पर, तो डीएन की वैल्यू, डीएन का जो था Newton's ring diameter, nth dark ring है, द डायमीटर, डायमीटर है, तो डायमीटर कितना था आ, आपका था 0.3 सेंटीमीटर, ठीक है। जैसे ही इस बीच वाले हिस्से में लिक्विड डाल दिया तो उसका उसका जो डायमीटर है वो चेंज हो गया, डायमीटर लिक्विड हो गया 0.25। तो आप देखें रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एक फार्मूले में था कि म्यू बराबर D N square air upon D N square liquid. इस फार्मूले से D N square, D N, D N दिया है स्क्वायर निकाल लेना एयर के लिए, डी एन दिया है स्क्वायर निकाल लेना लिक्विड के लिए, दोनों का रेशियो कर दोगे तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वन आएगा। और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हमेशा एक से ज़्यादा आएगा क्योंकि एक रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हवा का होता है। मान लो आप फार्मूला नहीं समझ पा रहे हो किसको किससे भाग देना, भाग तो देना है, तो आप देख लेना जो नंबर बड़ा हो उसमें से छोटा नंबर भाग देगा। और खुद भी यहाँ दिख रहा है एयर का बड़ा है लिक्विड का छोटा है, तो डी एन स्क्वायर एयर होगा upon D N square liquid की बात यहाँ पर आएगी, ठीक है।
इस तरह से हम इसको आगे प्रोसीड कर सकते हैं। चलें, कहाँ गया, हम्म, अब देखिए यहाँ पर अगले क्वेश्चन पे क्वेश्चन नंबर चार है कि for a single, for a single slit diffraction pattern prove that the ratio of the intensities of successive maxima. ये मैंने रिफ्लेक्ट जब हम डिफ्रैक्शन वाला वन सिंगल स्लिट कर रहे थे तो मैंने आपको ये करके बताया था और कहा था ये बहुत इंपॉर्टेंट है इस बार के लिए, थोड़ा सा तैयार कर लीजिएगा, पता नहीं क्यों मुझे लग रहा है अच्छा है ये क्वेश्चन इस बार के लिए। फिर है by electromagnetic theory prove that the electromagnetic wave are, are waves are transverse in nature. तो वहाँ हमको जो लिखते हैं ना के डॉट ई जीरो प्रूफ करना होता है और फिर उसके बाद K cross E is equal to minus omega B, इस तरह का प्रूफ करता है। ये हम लोग ने प्रूफ किए हैं, इसके ऊपर मैंने पूरा वीडियो बनाया है, नोट्स में भी है, इनको आपको प्रूफ करने कर देना होगा, तो इससे आपका ट्रांसवर्स नेचर प्रूफ हो जाता है। If the earth receives two kilo two calorie per minute centimetre solar energy, what would be the amplitude of the electric and magnetic field of the radiation. Numerical section में मैंने इसको कराया है, आप प्लीज़ देख लीजिएगा। Explain the significance of the second Maxwell's equation, write the integral form of the Maxwell's equation. तो दूसरा मैक्सवेल्स इक्वेशन जो कहता है कि मैग्नेटिक पोल जीरो हो, मैग्नेटिक पोल नहीं होता, मोनो, मोनोपोल, सॉरी मोनोपोल नहीं होते, मैग्नेट के अंदर मोनोपोल नहीं होते, वो second Maxwell equation integral form में भी आप उसको लिख सकते हैं। उसके बाद है state the difference, state the difference between three level laser system and two level laser system. एक चैनल पर मेरा वीडियो है जिसमें लेज़र मैंने करीब तीस पैंतीस मिनट में पूरा पढ़ा दिया है एक वीडियो में, उसको आप देख लीजिएगा, वहाँ ये चीज़ लिखा है और जो नोट्स आपके पास है उसमें भी ये चीज़ें अच्छे से लिखी गई है। और ये जो न्यूमेरिकल है, calculate the power per unit area delivered by laser of energy this joule, the pulse length is of ten to power minus nine second and when the pulse is focused on target is a very small spot of this. ये न्यूमेरिकल भी आपके पास मैंने करवा, करवाया है। फिर explain the term associated with the light collecting property of laser. देखो घुमा के भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं, जैसे हम सीधे पूछ लेते हैं कि टर्म जो न्यूमेरिकल अपर्चर का एनालिटिकल फार्मूला निकालो, तो वहाँ पर ये होता कि आपसे न्यूमेरिकल अपर्चर पूछा गया, लेकिन हमने यहाँ कहा है कि उस टर्म के बारे में लिखो जो लाइट गैदरिंग जो सॉरी लेजर नहीं होगा, फाइबर होगा, जो फाइबर की लाइट गैदरिंग प्रॉपर्टी के साथ जुड़ा है उस टर्म का एक्सप्रेशन निकालो। यानी आपको सीधे हमने न्यूमेरिकल अपर्चर नहीं कहा है, हमने आपसे कहा है वो टर्म जो लाइट गैदरिंग प्रॉपर्टी जुड़ा हुआ है। तो यानी अगर आपको मालूम है कि numerical aperture light gathering property जुड़ा हुआ है तो आप यहाँ पे आराम से लिख दोगे। उसके फॉर्मूले में आप ये देखो कि आपको फॉर्मूला हम प्रूफ करा रहे हैं under root two delta mu one, यानी कि जो म्यू वन कोर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है आपको मालूम है, म्यू वन कोर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है, म्यू टू क्लैडिंग का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है, तो आपको उसके टर्म में ये प्रूफ करवा रहे हैं। जस्ट अ मिनट, आपको हम उसके टर्म में प्रूफ करवा रहे हैं। तो यहाँ पर कोर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है और जो डेल्टा जो है वो फ्रैक्शनल रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है और म्यू टू जो है, यहाँ म्यू टू होगा, वो क्लैडिंग का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है। तो इस तरह से थोड़ा सा घुमा करके भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, लेकिन आप उसका आइडिया अपने पास रखिएगा। फिर यह है कि आप आप क्लासिफिकेशन करिए किसके आधार पर, ऑप्टिकल फाइबर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स प्रोफाइल के आधार पर, स्ट्रिप इंडेक्स ग्रेडेड इंडेक्स के आधार पर, या जो मल्टी मोड सिंगल मोड उसके आधार पर, दोनों के आधार पर भी हम आपसे सवाल पूछ सकते हैं। फिर है सुपर कंडक्टिविटी क्या होती है, what is super conductivity, explain the difference between type one type two super conductors on the basis of Meissner effect. तो ये सीधा सा क्वेश्चन है, इसमें आपका जो ग्राफ बनता है इस तरह से टाइप वन का और जो इस तरह से बनता है टाइप टू का, और वर्टेक्स स्टेट वगैरह, ये सब आराम से डायग्राम खूब बढ़िया से बना के आप दिखा दीजिएगा। फिर है explain the effect of external magnetic field on the super conducting material, magnetic field का असर बता दीजिएगा। और जो फार्मूला है आपका एच सी बराबर एच सी नॉट या एच नॉट सी ऐसे कर दे, one minus T square by T C square, ये जो फार्मूला है इसका यूज करके ये फार्मूला एक प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। How the nano materials are different from bulk materials, discuss an experimental process for synthesis of nano materials, ये भी आप कर सकते हैं। आखिर में जाते जाते कुछ tips, ज़रूरी बातें जो आपको आ, आपने सब्जेक्ट तैयार किया, अच्छे से तैयार किया, अच्छे से लिखना सीख लिया, सब कुछ है, लेकिन एक चीज़ हमेशा ध्यान रखो बच्चों, प्रेजेंटेशन जो होता है ये एक बहुत बड़ी चीज़ होती है। ठीक है, आप कहो कि मैं तो बहुत बड़ा वैज्ञानिक हूँ, विज्ञान में ये सब कुछ नहीं, प्रैक्टिकलिटी की बात बता रहा हूँ, presentation, how you present, okay. यार इस ज़माना यही है, जो दिखता है वो बिकता है। तो आपको पहली बात तो ये है कि जो आप लिख रहे हो वो क्लियर हो, साफ साफ हो, आप उसको पढ़ सको, आपकी राइटिंग अच्छी है तो ये आपके पास एडवांटेज है। तो आप अच्छी राइटिंग से सीधे तौर पर एक अच्छा इंप्रेशन डाल सकते हो। लेकिन अगर आपकी राइटिंग अच्छी नहीं है तो आपको प्रयास करना है राइटिंग को अच्छा करने का, लेकिन वो अब तो नहीं होने वाला है। राइटिंग अच्छा करने के लिए कम से कम हमें तीन चार महीने का समय चाहिए, जब आप अच्छे से मेहनत करो। आपको हाथ की मसल्स ठीक करनी है ना, ऐसा नहीं कि राइटिंग कोई अलग सी चीज़ है। तो आपके पास आपको अच्छे से लिखना है, अगर नहीं राइटिंग अच्छी है तो कोशिश करो थोड़ा सा दूर दूर लिखो। जैसे आपने लिखा कि आप लिख रहे हो कि फिजिक्स, तो थोड़ी सी जगह पर छोड़ के फिर थोड़ा सा, फिर थोड़ा, नॉर्मली जब आप पास पास लिख रहे हो उसे थोड़ा सा फैला के लिखोगे तो भी आपका थोड़ा सा साफ साफ दिखेगा।
ओके, पढ़ने लायक होना चाहिए आपका जो भी कुछ लिखा है, प्रेजेंटेशन अच्छा होना चाहिए। और एक बहुत बड़ी बात, क्वेश्चन नंबर आपको ठीक से डालने हैं। मैं तो ये कहूँगा कि जो सबसे बेस्ट आप लिख पाते हो पूरे पेपर में, जो सबसे अच्छे से आप लिख पा रहे हो सबसे पहले उसको लिखो। कॉपी खोलते ही एग्जामिनर को आपका सबसे अच्छा, अ, जो परफॉर्मेंस है वो दिखना चाहिए। उससे एक माइंडसेट बन जाता है, क्योंकि ह्यूमन्स ही हम लोग हैं, हम लोग कॉपी चेक कर रहे हैं, एज ए ह्यूमन चेक कर रहे हैं, तो हमें अच्छा लगता है कि चलो कॉपी खोलते ही हमने अच्छी चीज़ देखी। अब जब आप ऐसा कर रहे हो तो आपको क्या, जिस सेक्शन को है उस सेक्शन, सेक्शन बी क्वेश्चन नंबर 6 मान लो ऐसे, तो बकायदा आपको ऐसा लिखा हो कि सेक्शन बी क्वेश्चन नंबर 6, मतलब एग्जामिनर को बिल्कुल भी मेहनत ना करनी पड़े कि ये जो लिखा है आपने क्वेश्चन ये किस हिस्से का है। उसके बाद फिर सेक्शन बी क्वेश्चन नंबर 10 मान लो ऐसे, तो आप 6 के बाद 10 लिख रहे हो, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि वो आपको आता है अच्छे से आप लिख रहे हो, बट ये साफ-साफ होना चाहिए। अब कई बार क्या है, ऐसे लिख दिया, फिर ऐसे लिख दिया। अब ये क्या होता है ना, अब हम डिकोड करें कि क्या है भैया, क्वेश्चन सी है कि सी है, ये क्या लिखा गया है, 2 लिखा है, क्या लिखा है, यहाँ पर हम अब ढूंढ रहे हैं कि कौन सा क्वेश्चन है, क्वेश्चन 8 है, 6 है, क्या है। वो इतना ज़्यादा इरिटेटिंग होता है कि वो जो खीज होती है ना टीचर की, होती है, वो निकलती है। फिर ऑब्वियस सी बात है, जब मूड ख़राब हो गया तो ख़राब हो गया, आपका भी मूड ख़राब हो जाता है तो आप भी फिर अच्छा बुरा कौन देखता है। तो इसलिए इस तरह का आपको प्रेजेंटेशन देना है। Good presentation is the key. You can create seven to eight number का डिफरेंस या इससे भी ज़्यादा का डिफरेंस आप ला सकते हो। So if you, if you are not, suppose you are not very well prepared, बहुत अच्छा तैयार नहीं है, बहुत कुछ नहीं है, देन इन हिस्सों से अपने नंबर को कटने से बचाओ। गंदा लिख करके, कचर पचर करके, सब हैफेजर्ड करके जो नंबर आप कटवा लोगे उसको बचाओ, वो आपको अच्छे नंबर देंगे। चलिए फिर बेस्ट ऑफ लक, आप लोग का एग्ज़ाम हो, और जब एग्ज़ाम हो जाएगा तो बिल्कुल, आ, आप लोग मुझे बताइएगा कि आप लोग का एग्ज़ाम कैसा हुआ, जैसा भी हो, एवरीथिंग इज़ गुड। और मुझे अपने पेपर्स जो भी हैं, आप जो व्हाट्सएप ग्रुप पे हो, जो ऐप पे हो, आप लोग मुझे भेजिएगा, सो दैट हम भी देखें कैसा क्वेश्चन पेपर आया इस बार का। चलिए फिर अपना ख्याल रखिए, have a nice day and.